तो यह जो किष्णा करोणी का सेंट्र है मेरे लिए बहुत लग्की है मेरे दो डॉक्टर बीटी यहीं पड़ती थी आज वो दोनों बीटियां लो कर रहे हैं फेस्ट वाली और थर्ड नंबर वाली जो कि हम जब बाबा ग्यान में आयते ना हम इतने सावरान थे हमारे पास जीवन में इतनी सारी कमी हुआ करती थी बर जब बाबा के बने लिए ना चौदर से आज हम 10 साल होगे बाबा ग्यान आते हुए तो यह जो जबहें ना जहां बाबा का ज्ञान मिला हमें पलवल में ग्यान मिला हमारे कानों ने सुना कि ब्रह्मा कुमारी का सेंट्र पलवल में इस से पहले में यह समझता था कि खाली बाबा का सेंट्र वो रुशुतूर वालों मोड़े ना उसी पेंग वहां मारे जो भाईचा पर राजकुमार जो वकील भाई है राजकुमार वही ग्यान में चलती थी तो जब मैं उनके पास काम करने लगा ना तो फिर मुझे ऐ से चोड़ा पांच और ने सुना कि बाबा का कश्शन परोडी नहीं है तो आज ही हूँ सेंट्र है पहले थुड़ा इसमें बहुत सारा काम भी हुआ है और बाबा के सारे सेंट्र दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं तो वियतका खार दिया जा रहा है ना वह मारी इसके तो जैसे आप लोग ना आप भी इसमें बावा का बढ़सा ले सकते हैं आप भी भगवान से रूबरू बावा का ग्यान सुन सकते हैं देखे आज हमें आज मुझे 10 साल होगे ग्यान में आज मेरी दो डॉर्टर है लेल वी कि तयारी कर रहे हैं जो खृदबाद कोटनों बावा भाई का नाम है किष्णा स्री कृष्णा इन और उसी के पढ़ाई पढ़ाई आज रहे है कि स्री कृष्ण बगवान है या बावासेब क्योंकि वह बहुत भूए रहा जहें तो यह जो क्रिश्णा कोलोनी के सेंट्र है ना तो भारगा गेट के जैसे आप जाने भी आसपास में रहते हैं आप दी आई ये जैसे जो अली गल के लिए यह दर से पुल बगारा जाते हैं उसके नजदी की गली है तो भाईयों बेनों चांटी ओंचांटी ओंचांटी ओंचांटी